नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। हमारी गुड मॉर्निंग आप लोगों को। दोस्तों, बहुत पावरफुल डिवाइन गाइडेंस है आप लोगों के लिए। ड्रीम चैनलिंग है ये कि आपको अपनी पावर को पहचानना है, ठीक है? आपको बिल्कुल भी, आप में से कुछ लोग हो सकता है कि हेल्पलेस फील कर रहे हैं, इसीलिए शायद ये मैसेज आया है ताकि आपको मोरल इमोशनल सपोर्ट मिल सके। तो आप ये बात ध्यान रखिए कि आपको किसी भी तरीके से घबराने की या स्टेप बैक करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आज का मैसेज आप लोगों के लिए है जो लोग कहीं ना कहीं किसी फियर का सामना कर रहे हैं अपने अंदर। सो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले एनर्जी को आप क्लेम करिएगा, डिवाइन मर्सी को क्लेम करिएगा, अपनी स्ट्रेंथ को क्लेम करिएगा। जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगा Karmic कंट्रोल से फ्रीडम को आप क्लेम करिएगा, ठीक है? हर तरह की एनर्जी को आप क्लेम करिएगा। और नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिख कर जाइएगा कि आप अपनी लाइफ में क्या मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है? तो मुझे भी खुशी होती है जब आप लोग मुझसे कनेक्ट होते हैं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना प्लीज़। आप लोगों के साथ के बिना आगे बढ़ना इम्पॉसिबल है दोस्तों, ठीक है? तो चलिए अभी वीडियो पर आते हैं। देखिए, एक सीधी डायरेक्ट डिवाइन गाइडेंस है कि कुछ लोग जो हैं वो बहुत डर रहे हैं। पास्ट के ट्रॉमास कुछ लोग को सरफेस हो रहे हैं और इस वजह से उनके अंदर थोड़ा सा डर हावी हो रहा है। तो पास्ट के जो ट्रॉमास हैं वो कहीं ना कहीं सरफेस होकर थोड़ा परेशान कर रहे हैं। देखिए, फियर भी निकलते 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 में टाइम ले देता है, ठीक है ना? तो लाइफ में हीलिंग हमेशा आपकी टाइम लेती है। जो पास्ट के आपके ट्रॉमास हैं जो हील हो रहे हैं, अभी हमें लगता है कि हम पूरी तरह से ठीक हो गए हैं, लेकिन जब वक्त पड़ता है तो पता चलता है कि नहीं, अभी भी कहीं ना कहीं अंदर कुछ ना कुछ कोनों में बाकी रह गया है, ठीक है, जिसका निकलना ज़रूरी है। तो बहुत सारे लोगों को फियर इश्यूज सरफेस हो रहे हैं इस टाइम पर थोड़े, क्योंकि आ, आपको लेकिन बोला जा रहा है डिवाइन की तरफ से कि आपको किसी भी तरह से डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप डिवाइनली प्रोटेक्टेड हैं, पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हैं आप। और साथ ही साथ आपको बोला जा रहा है कि आपको करना सिर्फ इतना है, अपनी प्रोटेक्शन का जो भी मैटर है, जो भी डर है आपको, उसे डिवाइन पर छोड़ दीजिए, ठीक है। आपके लिए स्वयं माँ काली की ब्लेसिंग्स हैं कि आपको कोई भी वरी करने की, कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी प्रोटेक्शन का मैटर जो है वो सीधा-सीधा डिवाइन पर छोड़ें और आप जो हैं वो अपने आप को पहचानें, अपने आप से कनेक्ट हों, बस इस पर ध्यान दें। <clears throat> अपने अंदर की ऊर्जा से कनेक्ट हों आप, स्वयं को निखारें, अपनी पर्सनैलिटी को स्ट्रांग बनाएँ, अपने करेज को बाहर निकालें और आगे बढ़िए। आपको सिर्फ और सिर्फ ध्यान देना है, डिवाइन आपको बहुत पुश कर रहे हैं, आप आगे बढ़िए, ठीक है। डिवाइन की मर्सी, डिवाइन की गाइडेंस आपके साथ है। जो भी लोग अभी तक जो लोग फियर का सामना कर रहे थे कहीं ना कहीं या किसी तरह के डाउट में जा रहे थे, उनके लिए गुड न्यूज़ है कि आपकी प्रोटेक्शन स्वयं डिवाइन की जिम्मेदारी है। उनको जिम्मेदारी देकर आप अपना फ्री हो जाइए। आपको अपना ध्यान लगाना है सिर्फ और सिर्फ अपनी ग्रोथ पर, ठीक है ना। तो आपको जिसको कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को नर्चर करना है, ठीक है ना। अपनी ऊर्जा को बढ़ाना है, आपको अपनी ऊर्जा को और पैम्पर करना है आपको, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस टाइम पर सोल पर्पस मिलने वाला है कि अपना सोल पर्पस क्लेम करिए। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में करके जाइएगा, क्लेम कर लीजिए। गाइडेंस है कि आपको या आप में से बहुत सारे लोगों को अपना सोल पर्पस बिल्कुल सामने दिख रहा है, मिलने वाला है। इसीलिए ये वजह है कि आपकी थर्ड आई पर अटैक किया जाएगा। ये जो लास्ट का जो फियर वगैरह आपके इशू सरफेस हो रहे हैं, ये आपकी थर्ड आई पर अटैक है। अटैक भी हो सकता है। आपको इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रखना है ताकि आप अपने सोल पर्पस को, जो कि आपका सोल पर्पस आपके सामने है, आप इल्यूज़न में फंस के रह जाओ और अपने सोल पर्पस को ना पहचानो। इसकी वजह से हो सकता है कि आपकी थर्ड आई पर अटैक हो रहा है <clears throat> और ये नेगेटिव एनर्जीज कर रही हैं। आप इंजर्ड होकर रह जाएं और कहीं आगे कहीं ना पहुंच पाएँ अपनी जर्नी में, या अपने सोल पर्पस तक आप रीच आउट ना कर पाएँ। आपको बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से यूनिवर्स गुजार रहे हैं और उस टाइम पर आपको नेगेटिव एनर्जी इल्यूज़न में बांधने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए आपको बहुत ध्यान रखना है कि कहाँ क्या आपकी इंट्यूशन है और कहाँ पर आपकी इल्यूज़न में जा रहे हैं आप, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, उसकी वजह से आपको इल्यूज़न सच लगने लगता है। आप इंट्यूशन और इल्यूज़न के फ़र्क को समझ नहीं पाते हो, इसलिए बहुत ज़्यादा आपको माइंड का यूज़ नहीं करना है। आपको यहाँ पर जो चीज़ ज़्यादा आपके लिए वर्कआउट करेगी वो है आपका सरेंडर, डिवाइन को सरेंडर, ठीक है। आपको हमेशा के लिए इस चीज़ से निकाल देने के लिए डिवाइन इनिशिएट कर रहे हैं, डिवाइन खुद स्टेप ले रहे हैं। आपको ये समझ आ गया होगा कि ये जो कोई भी बहुत स्ट्रॉन्गेस्ट Karmic साइकिल आपका रहा है लाइफ टाइम, ये आपको खुद भी फील हो रहा होगा कि ये ख़त्म हो चुका है, ठीक है। बट आप इसको अब मौका देना अफोर्ड नहीं कर सकते हो, इसीलिए आपको यूनिवर्स डायरेक्ट गाइडेंस दे रहे हैं कि आपने इस चीज़ में से बस निकल जाना है।
बहुत सारे लोग, मैंने कहा ना, इल्यूज़न क्रिएट हो जाता है कि कहीं हम भाग तो नहीं रहे हैं, कहीं हम एस्केप तो नहीं कर रहे हैं, कहीं हम कर्मा से तो कर नहीं, न्यू कर्मा तो क्रिएट नहीं कर रहे हैं। नहीं, आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं। अगर आपके अंदर ये फील आ चुका है कि ये कार्मिक साइकिल आपका एंड हो चुका है, तो वहाँ से बेवजह उसमें पड़े रहने से कोई मतलब नहीं है, आपको निकलना होगा वहाँ से, ताकि आप अपनी आगे की जर्नी प्रोसीड कर पाओ, आगे की जर्नी पर चल पाओ, ठीक है। तो आपको इस एनर्जी को सुधारने पर ध्यान नहीं देना है, इस रिश्ते को सुधारने पर, इस कार्मिक को सुधारने पर आपका ध्यान नहीं होना चाहिए, आपका ध्यान अपनी जर्नी पर होना चाहिए, ठीक है। आपको यूनिवर्स सपोर्ट करें, इतना आपके लिए काफ़ी है। इस सपोर्ट को, इस गाइडेंस को स्वीकार करिए और जो भी नए एक्सपीरियंसेस आपकी तरफ आ रहे हैं उनके लिए ग्रेटफुल होइए। बहुत सारी सक्सेस, बहुत सारी एक्सपीरियंसेस आपको न्यू होने वाले हैं, अच्छे एक्सपीरियंस, ठीक है। तो आप उनको इंजॉय करिए, उनके लिए ग्रेटिट्यूड करिए, ग्रेटफुल रहिए यूनिवर्स के लिए। और आपको जो एक मात्र चीज़ हेल्प करेगी इस टाइम पर वो है आपका ग्रेटिट्यूड, ठीक है ना, आपका सरेंडर। आप सरेंडर करके रहिए, उसके बाद देखिए आप किस तरह से इस सारे जंजाल से अपने आप ही निकल जाते हो। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। अपने ऊपर काम करना जारी रखिए, यूनिवर्स को सरेंडर करना जारी रखिए, ठीक है। और वीडियो आपको अगर समझ आया है, आपसे रेजोनेट हुई है ये एनर्जी, तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ एनर्जी को क्लेम ज़रूर करके जाइएगा। मुझे बहुत खुशी होती है जब आप लोग बताते हैं कि ये एनर्जी आपसे हूबहू रेजोनेट हो रही है, तो वो एक बहुत एक अच्छा लगता है। सो मुझे भी अच्छा लगता है जब आप कमेंट्स के ज़रिए मुझसे इंटरेक्ट करते हैं। जारी रखिए, ठीक है दोस्तों। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.